लो दोस्तों कैसे हैं आप लोग में दुरगे जैश्वाल श्वागयत आपका हमारी यूट्यूब चैनल एलैनी बिदुरगेश में आज हम लोग हमारा सौर मेंडल बनता है जो क्रमश बॉद्ध शुक पितिवी मंगल ब्रहसपति शनी अरूण वरूण और यह प्लूटो यम या कुबेद जिसे बॉना ग्रह की स्रीच कहा जाता है को चुन पर चूणस है तो अब ग्रहों की संख्या है वह खितत हो जाती है इन Best चुना ब्रहस पेक्क्राइब लिव घ parish करके तब तक आप अब सभी लोग के थे रहे इन यह Ao आज हम जो आपके परिच्छा में सबस्याद व्योगी होते हैं खासकर इंसी भरती परिच्छा के तारीक रहें इसके लिए सबसे आहम और महत्तपूर्ण होता है चलिए करके पहले बात करते हैं पहले में आपको यहां पर दिखाई दे रहा है इसको बुद्ध के नाम से जान क्रमें बढ़रतर हैं इस तरह से कौन सा क्रम कहता है सै कहता है आरौहि क्रम कहते हैं आरौहि क्रम है 600 अर्फ करमी बर्थे बढ़ा सुक्र शूक्य से बड़ा नेकिन मंगल इसका अभवात स्ब्रह वात in कि चार ग्रह बढ़ते करम हमें और चार हग्रते वी करम में मानें इह और वी प्रक्रम अरव से कम में मंगाल अका में अब इसके बारि में महीं जाने गया इसा कियों है कि आपको पता है मंगल के कुछ टूट कर यहां पे छुब्द ग्रह की पट्टी के रूप में तयार रहा हैं जिसे हम अशनायट बेल्ड के नाम से जाना जाता है ठीक है चलिए एके करकेप ग्रहों के बारे में कहते हैं पढ़ते हैं इन शुरुवात के चार ग्रह को आंत्रिक ग्रह कहा जाता है इन चार ग्रहों को आंत्रिक ग्रह कहा जाते हैं उर बद्ध शुक्र पित्यवी और मंगल नश्क के शीरिष को हम आंत्रिक ग्रह कहता है तथा इनS सभी को मिलाकर मंडल कहा सभी को मिलाकर क्या कहते हैं सौर मंडल के नाम से जानते हैं जिसे हम अब लोग अपनी सीरीज में पढ़ते आ रहे हैं लेकिन यह आप पर हमने देखा कि जो नौवाग रह था जिसे हम प्लूटो कहते थे इसे 24 अगस्ट 2006 माने 24 अगस्ट 2006 को ग्रह किस रणी से हटा दिया गया ठीक अंताराश्टिक गोली संग ने इसे क्या किया क्योंकि दूसरे कच्छा वो कारता था अब ग्रहों के संख्या कुल कितने हो गई है आठ हो गई है और यहां पर गरीन आठ ग्रहों को देखा जाएं बुद्ध मरकरी ठीक वेनस शुक्र तो एक काम करते हैं पहले आप लिखेगा कि जो ग्रह है यह सूर से बढ़ते हुए दूरी करम के अधार पर कैसे हैं फिर हम लोग इसके दूरी के अधार पर पढ़ते हैं तो फटा फट इस वीडियो को पहले इसके दूरी के आधार पर हम लोग यहां पर देखेंगे कि यहां पर देखें बुद्ध शुक्र प्रिथवी मंगल अगर नहीं है सुर्ष दूरी की अधार पर देखें टी यही करम आएगा बुद्ध शुक्र प्लडिथावी मंगल भ्रहसथ पति pregunt म को इसके सोड.' नहीं है ऑण्लिन्स के ऐस ट्रीज्रीए पर लेकिन अगर हम देखें की बढ़ती हुए गड़ी आधार पर देखें यहां पर कई चीजा आपको शामने मिलेगा आकार के अंुसार गढ़ते हुए क्रम में आकार के अनुसार घढ़ते हुए ह्रम पिर भिर्षपति सनी अरुन वरण फिर आपका आता है तो यह मंगल नहीं आता किमंगल अपवाद ho जाता है ये चारावटरण बाहगरण कहते हैं बुद्रसुकृउअ और मंगल फिर ऑसुर्ण आता है फिर आपका मंगल आता है फिर आपका फिर प्रस्ट बना क्या बना आपका यहां पे दो प्रश्ट बना पहला कि हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा जो ग्रय है वो सबसे बड़ा कौन सा है ब्रहस पती है यह हो गया सबसे बड़ा अगर सबसे छोटा पूजेता सबसे चोटा तो आपका बुद्ध है बुद्ध हमारे सौरमंडल का सबसे चोटा और सबसे बड़ा जो है वह हमारे क्या है ब्रहस्पति है सबसे बढ़ा इस उससे चोटा सनी से छोटय आपका अरुनिवर उससे च्षोटा वरु उससे छोटा प्रिधिव उससे च्थ क्रूट फिसने सब्से चोटा निकार जाए बढ़त भूत में सबसे चोटा ज çıkता दो मंगल से बड़ा शुक्र से बड़ा प्रितिवी से बड़ा वरून ओन настро queríaती सब्सेट है , इस परकार हम लोगों ने घृते और भढ़ते दोनों क्रमों में देख लिया अब यहांँ सेगर आपके मन में कोई समस्या कोई दिक्कต आ रही हो तो भी आप पोशक्थ है उमीद करता हूँ यहांँ से दोनों कॉझेफ्ट आपके समझ में आगोंगे बढ़ते हुए क्रम में और घटते हुए क्रम में इसके skin shot ले लिजेगा ताकि हम लोग जब आगे इसके बारे में पढ़ें आगे इसके बारे में समझे अनिशवी तत्थों को भी एक एक करके clear कर सके तो फट आफ़र इसके skin shot लेजेगा आगे पढ़ेंगे यह पूरी तरह स अगर देखा जाए तो सबसे कम द्रब्यमान वाला ग्रह हमारा शनी है अगर द्रब्यमान के आधार पर अगर देखा जाए तो घड़ते हुए क्रम में इस क्रम में घड़ते हुए क्रम में माने इस क्रम में सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा द्रब्यमान में अगर घड़ते हुए क्रम में देखा जाए तो देखिए यह जो चार ग्रह बाहर बाहर ह्वो जाए आपका ब्रहाश्पति अजनी अरों वर्ण कि यह द्रब्यमान में है सबसे ज्यादा ब्रहाश्पति सनी इना सबस्द्र ब्रहाश्पति का एधिर शनी का फिर वर्ण का फिर हरुका फिर प्रिथिवी का फिर प्रिथिवी का फिर सुक्र का फिर आपका मंगल का और सबसे बाद में आपका बुद्ध का आता है इस परकार हमने देखा कि यहाँ पर दो चीजे हैं सरवाधिक द्रबिमान ब्रहश्पति का है सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो द्रबिमान होता ह वह किसका है वह ब्रहνα्षपति का है और सबसे जो ध्रभ्रम मान है वह किसका है थुपुर का है यह गर यह दू Tortено यह गर में गनत तो क्या धार अगर का पड़ते हुए करम है अगर तो क्या धार पर अगर हम देखें बढ़ते हुए करं में तो सबसे चोटा उससे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा डियाग्राम आपको क्लियर हो जा रहा है पर वाट्साइप करके आर्लिंग क्लास हम दे जनकारी ले सकते हैं टेलिग्राम पे आप दुर्गेश सर्च करके इलने पे दुर्गेश से जरू जुड़िएगा और इसकी पीड़ हमारे टेलिग्राम पे होगी यहां पर दिखेंगे घंट क्या दार पर देखेंगे जो सबसे कम घंट्थ है वो सनी को अब इसक बारे मारे के पढ息 हम लोग सबसे कम घंट्थ पूरे सौरंमंडल में शनी के बाद फिर अरूण झानत्थ है उससे ज्यादा फिर उसके बाद आपका ब्रहश्पती का है सबसे कम घनत तो शनी का फिर अरुण का फिर ब्रहश्पती का फिर वरुण का फिर किसका है वरुण का है वरुण के बाद फिर मंगल का है फिर आपका शुक्र का है फिर आपका बुद्ध है फिर आपका सबसे ज्यादा गनत तो किषका है पृतिय वी का है यहां पर हम लोगों ले देख लिया कि हमारे शौर मंडल में सबसे ज्यादा घंद तो किषका है और सबसे कम घंद तो किषका है कि आप लोग को यहां से कोई दिक्कत कोई डाउट कोई समस्य आ रही है अगर आ रही हो तो पहला काम आप पोछ लिजेगा अगर नहीं आ रही है तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं यह दि सबसे कम घंद तो शनी का है उससे ज्यादा रून का है उससे ज्यादा अब देखेंगे तो mangal का है फिर उससे ज्यादा आप लत करादे। बस इससे ज्यादा कुछ आपको नहीं करना है यह सारी बाते आप समझे रहेगा आप चांते रहेगा योग कि परिच्छाओं में आजकर ऐसे प्रश्ण बुनते हैं और खासकर कूट देने के बाद पूछता है निमलिखित को दर्भिमान के बढ़तेवे करम पे सजाएए अब आगे बढ़ते हैं एक तथ्य को और जान लेते हैं फिर इंके बारे में कई चीज़े अन को पढ़े लेंगे पहली बात तो यहां से स्कीन सौट आप क्लिक कर लीजेगा देखिए प्रिथिवी के अगर हम परिक्रमण की बात करते हैं जो परिक्रमा करते हैं दूसरे की क्योंकि सभी किरा सूर की परिक्रमा करते हैं सौरमंडल की बात करें तो आजी देखिए अगर हम परिक्रमण की बात करें परिक्रमण तो यहां परिक्रमण में दो बात है यह देखिए पहले तो है जो परिक्रमण वेग है अगर ग्रहों का देखा जाए तो यह पहले बुद्ध है देख रहे हैं यह देखिसका अरुबिट सबसे नजदी के क्या करेगा सबसे पहले चक्का लगा लेगा उससे बड़ा क्या है शुक्र है ठीक फिर आपने देखा प्रिथिवी फिर मंगल फिर भ्रहश्पति फिर शनी आरूण और वरूण तो हमने देखा कि बुद्ध का परि जो जो बढ़ती जाएगी त्यों तो उनका जो परिक्रमण वेग है काल है वो भी लगातर क्या होगा बढ़ता जाएगा सबसे पहले सूर का चक्कर बुद्ध लगाएगा और सबसे बाद में को लगाएगा बरूण लगाएगा इस प्रकार हमने देखा कि सूर से बढ़ता जो परिक्रमण का जो जो आज समय है जो परिक्रमण का उसमें बढ़ा अंतर मिलता है वो भी सूर के दूरी के आधार पर किसी को नहीं है चलिए आगे देखते हैं आगे में यह आपर देखेंगे जैसे देखा जाए कि अगर परिक्रमण वेग सबसे ज़्यादा किसका है अगर वेग की बात करें तो सबसे ज़्यादा वेग भ्यास्पती का है परिब्रमण जो वेग की बात करें जो सबसे तेज चलता है अगर पितिवी कितने जुकी है आप जानते साड़े तेज डिगरी इस तरह जुकाओ की बात करें तो सबसे ज्यादा जो जुकाओ है अपने अक्ष पर वो अरोड का है इसका है अरोड सबसे ज्यादा इसे हम लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं क्या कहते हैं लेटा हुआ ग्रह कहते हैं किसे अरोड को जबकि सबसे कम सुक्र ग्रह सबसे कम जुकाओ सुक्र ग्रह का है और सबसे ज्यादा किसका है औरोड ग्रह का है वैसे जा हम लोग ग्रह पढ़ेंगे तिनके बारे में अन्य तत्थों पर भी चर्चा करेंगे उम्मीद करते हैं यहां से आप लोग को सभी जो कॉंसर्प्ट थे पूरी तरह से क्लियर हो गए हैं कोई क्लियर आप लोगों कोई दिक्कत है एक होता है वामन ग्रह इसके बारे में इसको रिश कर देते हैं वामन ग्रह के बारे हम थोड़ा समय लोग पढ़ते हैं यह वामन ग्रह क्या होता है यह वामन ग्रह क्या होता है इसे हम ड्राफ प्लैनेट कहते हैं क्या कहते हैं जैसे थोड़ा सा राटिवरी गडबड है वामन गरह क्यों होता है पता है अपनी ये भी अपनी कच्छा में सूर्गी परिक्रमा करते हैं इनके पास घुत्ता कर्सन को जो बनाया रखने के लिए प्रयाप्त दर्भिमान होता है इनकी कच्छा पड़ोसी कच्छा की से मुक्त नहीं होती और यह उपग्रह भी नहीं होते जैसे अभी हम देखेंगे इनके बारे में थोड़ा सा ध्यन करेंगे तो हम आपको वामन गरह ड्राफ्ट प्लेंट के बारे मताइं यह दूसरी कच्छा उकाटते हैं ठीक है जैसे आपका यह उदारान है आपका प्लेटों अभी आप के जो हैं यह है आंत्रि ग्रह चार बाहए ग्रह again अला अंत्रीक हों यहां प्राष्ण पनेगा की जो चार्व आंत्रि ग्रह जैशे औंव गया बुद्र शक्र प्रथिवी मंगल इनका अंत्रिक ग्रह का जो सबसे भाहे ग्रह होगा मंगल और बाहइ ग्रह का निण Um यहां से बन सकता है है इसलिह मैंने आपको हaltet लिए डिफाइब कर दिया आप तो ःप कोई दिख्ller कोई समझ्य आपको हो ता प्लाव सकते हैं कि ना वह सहके जांतना हों जैसे पिठिवी से जितने बिग्रह मत disgrace करते हैं या सरभी सूर की परिक्रमा करते हैं प्रते एक ग्रह द्वारा सूर के चार और जो परिक्रमा करने 형omy होता है शरक का जैसे हमारी पितिवी का जो एक वर्स है वो लगबग 365 दिनों के बराबर है ठीक है तो हमें कहते हैं कि हमारे एक वर्स बराबर 365 दिन इसकी बारे भी आगे हम लोग पढ़ेंगे तो अन्य चीजे जानेंगे जो यह अवदी होती है यह सूर से ग्रह की दूरी पर निर्फर करता है मैंने भी आपको बताया जितनी दूरी बढ़ते जाएगी उतना समय बढ़ता जाएगा फिर अगे हम देखेंगे जैसे अगर हमें आपे ग्रह की बात करें आपे जैसे बहुत सारे हमारे ग्रह को भी तो पढ़ना है तो जितने भी ग्रह सूर के चारोत गुमने वाले सभी ग्रह अपनी धोरी पर घुमते हैं जिसके लगा समय घुमने का काम करती है गर एपने कचिनुप मिलादों की। पाते हैं कि सुग्र का जुखाव सबसे कम और आरोड का चुकाओ शबसे ज़्यादा होता है अब अगर हम इनमें उपग्रह की बात करें तो यहां से थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा थोड़ी थोड़ी बात है थोड़ा सा क्लियर रहेगा तो कुछ चीज आपको समझ में भी आजाएगा नहीं और सौर मंडल के बात करें तो सोर मंडल मुं ऊस्तित ग्रहों में प्रिथिवी, बुद्ध, सुक्र, मंगल, भ्रहस्पति, सानी, इन लोग को नगन आखों से देखा जा सकता है, मतलब, एक लाइन में मैं आपको हैं समझा दूँ, जिन ग्रहों के नाम हमारे दिनों के नाम से मिलते हैं, उन्हें कभी न कभी हम नंगी आखों से देख सकते क्या कर सकते हैं, इन्हें हम नंगी आखों से देख सकते हैं, यह आप जानते रहेगा, इसका ट्रिक है कि जिन ग्रहों को हम दिनों के नाम से जानते हैं, उन्हें कभी ने कभी नंगी आखों से देख सकते हैं, इन तब तक हम लोगों ने देख लिया, आप कुछ आने तथे भी उनके बारे में भी थोड़ा से लोग जान लेते हैं जैसे अगर देखा जाए कि अरुण ग्रह की खोच किस ने किया था एक प्रशना है दो ग्रह बजगे इनको बारे में जान ले अरुग्रह की खोच किस ने किया था अब जानते हैं विल्लियम हर्शल ने किया था अगर ह ठीक है और वरुणग्रा को लेवीरियर लिख लीजिएगा वरुणग्रा की बात करें तो लेवेरियर और एडमस इन दोनों ने मिलकर 1847 में किया था ठीक है यह सब जानते रहेगा यह थोड़ी छोड़ी बाते हैं विलियम हर्सल 1781 में अरुणग्रा की खोश की थी और लेवेरियर एडमस ने 1847 में वाणुग्रा की खोश की थी यह दोनों प्रशन हो सकता कभी आपके परिच्छा में पूछा जा सके एंसाटी के लिए यह काफी महत्वपूर्ण होती हैं और एंसाटी में ऐसे प्रशन प्र क्रम्षा पढ़ेंगे आललाइन जो क्लास हमारी चल लिए हम आप एक क्रम्षे पढ़ेंगे और ऑनलाइन क्लास के लिए 63063 डेवल 4367 पर आप वाट्साप करके ऑनलाइन क्लास स्वं मंदेद शभी जानकारी हैं यहां नाप देखर शकते हैं तुमने यहां पर देखा कि जैशे अगर बुद्धगर्य की बात करें इसके तरब चारो तरफ हैट्रोजन का एक छीड़ आवरण हैं अगर हम सुक्रगर्य की बात करें तो यहां पे सबसे जादा CO2 है अब इसके बारे में देखेंगे सबस्यादा CO2 है बैट्थिवी पर अगर देखा जाए तो नैट ग्राफ पे, BCO2, nitrogen, argon, oxygen gas, मंगल ग्राफ पे, ब्रहस्पती ग्राफ पे जो सबसे ज़्यादा hydrogen है, helium है, methane और ammonia है, इसलिए जो ब्रहस्पती ग्राफ है इसे तारो वाला ग्राफ है, कहते हैं, तारो वाले इसमें है ज्यादा hydrogen, helium, methane है, ammonia है, अगर सनी की बात करें, शनी में, methane और ammonia gas है, methane और ammonia, CH4 और ammonia gas है, अरुण में, केवल मिथेन है, अरुण में केवल मिथेन है, वारुण में भी केवल मिथेन है, तो ये सबी चीज़े आप लोको gas के बारे में थोड़ा थोड़ा चीज़े, अगर हम जानते रहेंगे, तो हमारे और आपके लिए बढ़ तापमाँ पूरमदा कंपार वाला ग्रह वह कौन सा है जो है यहां जो दिन का इता का आपमाँ देखा जाए यह ओता है 350 डिग्री चल्सियस 350 डिग्री चल्सियस अगर रात देखा जाए तो यह जाता है माइनस 170 डिग्री चल्सियस अगर रात का तापमान देखा जाए किश्की बुद्ध ग्रागी दिन में तो 350 डिग्री चल्सियस रात में 170 माइनष तो 70 डिग्रीश होता है लेकिन सौरमंडल में सबसे गर्म गर्म पूश्ट दिया जा तो हमारा शुक्र होता है पता क्यों पिए सबसे जादा तापमान कितना है प्लस, 475 degree Celsius, हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म कर अगर कोई है तो वह सुक्र जाए, और सबसे ठंदा पूच दिया जाए, अगर सबसे ठंदा पूचा जाए, सबसे ठंदा कौन सा है, तो आपका आरूड है, सबसे ठंदा कौन सा है, वरुन, यहा का तापमान है, माइनस 278 degree Celsius, जबकि वरुन का भी अगर मैं आपको बता हूँ, तो वरुन 208 है, माइनस 208 degree Celsius, ठीक है, यह बात आप जानते हैं, वैसे सब लोग कहते हैं, सबसे दूर का सबसे ठंदा है, लिकिन तापमान में देखा जाए, तो अरूण सबसे ठंदा है, और सबसे ज़्यादा इधर से दूसरा, सबसे गर्म इधर का दूसरा, माने अरूण, असुखर, और इधर का दूसरा, सबसे ठंदा अरूण, और सुखर, सबसे ठंदा अरूण, अभी जातर केताबों में आपको वरुन मिलता था, लेकिन वरुन का जो तापमान, माने 208 degree Celsius है, जबकि अरूण का माइनस 278 है, 200 बार, 270 degree Celsius का अंतर है दोनों में, यह बात आप लोगों को पता होना चाहिए, और मैं उमीद करता हूँ, आप यह बात अच्छी से बली बाती जानते होंगे, अभी आज कोई प्रस्न हो, तो आप पूश सकते हैं, अगर जुकाओ की बात करें, एक लाइन सभी तो साथ डिग्री है, शुक्र का जुकाओ, तीन डिग्री है, पुरे प्रिथिवी पर सबसे कम जुकाओ अगर किसी का है, तो किसका है, यह शुक्र का ही है, अगर हम प्रिथिवी की बात करें, अगर हम लोग प्रिथिवी की बात करते हैं, तो प्रिथिवी का जुकाओ, आ उड़ें बिहाश्च पती की बास करें यह बी यह है इंए जो आलश मिनट लेकिन अरूं इससे लेट वोग रहुकत है लेकिन जो ये 28 डिग्री 28 डिग्री और 40 मिनट 28 डिग्री और 40 मिनट जो है वो अरुणा जुखाऊ इस प्रकार हमने देखा कि सबसे ज्यादा जुकाओ सबसे ज्यादा जुकाओ जो है सबसे ज्यादा अरुलका है और सबसे कम जुकाओ इसका है वरुलका ये सारी चीज़े आप लोग जानते रहेगा इसके बाद फिर ग्रहों को स्रीज है हम लोग कल पढ़ेंगे एक एक करके पढ़ेंगे और जहां से आपके सभी तथ है सभी पॉइंट हो एक करके चरचा करते जाएंगे उनके वाहरे में बताते चलेंगे एक ग्रह को लेकर एक इनास थोड़ा सा ओरली जो चीज़े हैं महों है कि इस वीडियो को सेर जरूर करिएगा लोगों तक पहुचाईएगा जरूर विगर आप लोगों तक नहीं पहुचाते हैं इसका पढ़ने का कोई आउचित यो मतलब हमारा नहीं निकलेगा ठीक है चलिए तब हम लोग आगे देखते हैं यहाँ पे अब इसके बारे में य सबसे ज्यादा दरभ इमान की बात करें हम तो सबसे अगर पित्थी को दरभ इमान है वो 5.5 दसमलों 5.2 है कहीं के 5.5 भी मिलता है यह ग्राम प्रतिघनशेमी है नहीं सेमी एसे होता है और सबसे कम जो है वह इसका है कहीं यह 6.9 है कहीं कहीं हमें आपको मिलता है 0.79 लेकि आपको यही मिलता यही मिलता है यह भी क्या आपका ग्राम प्रति शेमी क्यों ठीक है बाकि इसको हम क्रम से आपको जब पढ़ाएंगे तो एक एक कर्ग्राउं का लिखवा देंगे सबसे ज़्यादे इनका सबसे कम है और इसमें एक पूछा जाता है अग्रह को लेकर लेटा वह अग्रह किसे कहते कमेंट करके बताएगा लेटा वह अग्रह किसे कहते हो कमेंट करके जवाब जरूर देजिएगा अब यह देखें कि किसके पास कितना उपग्रह है तो यहाद रखेगा बुद्ध और सुक्र बुद्ध और सुक्र हमारे सुर्मंडल के दो ऐसे ग पुख रहे नहें नहीं के पास कोई CANDRAMA नहीं लेकिन प्रिथिवी के पास एक CANDRAMA है एक उपघड़ा многal के पास 2 है अगर मैं पैसे लिखते चले जाए तो इसके पास 0 है इसके पास 0 है इनके पास एक जानल यक मेत नाम से जाना जाता है मंग Dieses अध्य gonna दो है कौन-कौन फोबोस डीमोस क्लियर भ्यास भी लिखना चाहिए लिख लीजेगा यह यह फोबोस 25 कीमी है डीमोस 13 कीमी है चंदरमा का 375 किलोमेटर है लेकिन ब्यासपत्ति का एक दब से सही अकड़ा नहीं मिलता कहें उन्हें 70 मिलता है लेकिन यह अलग लग अकड़ा मि नहीं मिलता है थेग है अगर सनी का देखा जाए तो 42 मिलता यह अरऊ का देखा जाए अगर यह आपका उप्ग्रहों की संख्या थी यह К्या था अब इन के बारेमे आने तथ्यों को जो हम लोग पढ़ेंगे दिखी जे जुड़वे बहुत सारी यहां से प्रशेश्यों ससे बाहरा बाहरा पुछे आते है मैं 6306000437 पर वाट्सेप करके नाश करी आ पले सकते हैं अप डुर vaccin सरसर्च करिएगा और इलनीप दुर्गेश से जुड़िएगा फेजुक पेज, इस्टाग्रम, ट्विटर इलनीप दुर्गेश है जिसे गर हम लोग अगर इनके घोडन की बात करें, तो सबसे कम दिन में, अगर इनके दिन की बात करें, तो यह 88 दिन में सूर का चक्कर लगाता है एत्ते दिन में यह 88 दिन में सुषक्र का चक्कर लगाता है। लेकिन यहीं मंगल जो है वो छासवाले इधर वाले जितने हैं अंतरी ग्रह ये सभी दिन में चक्कर लगाते हैं। और यह वर्स में लगाते हैं यह सभी जो होंगे यह वर्स में लगाएंगे वर्स में क्या अगर हम भ्रेश्पति की बात करें तो ग्यारे दसमलो आठ छे वर्स में वहीं अगर वहीं पर हम सनी की बात करें तो सनी का कई बार पूछा चुका है कि साड़े 29 साल में लगाते हैं 29 दसमलो 5 वर्षों में लगाते हैं लेकिन अगर हम अरुण ग्रह की बात करें युरेनेस की बात करें तो यह 84 वर्षों लेकिन वरुण जो है वह 174 दसमलो 8 वर्षों में हो दिन ने चक्क कर लगाते हैं जो आंत्रीक ग्रह वो दिन में चक्क लगाते हैं तो यहां से परिक्षा में पुछने योगने प्रस्ण थे वह हम से पूश रखते हैं और हम आपके इन प्रस्णों का जवाब भी देने का प्रयाश करेंगे जैसे पूछा जाता है कि कौन-कौन से ग्रह इसे हैं जो वीप्रीद जिस्शा में खुंते हैं तो आपका इधर से दूसरा इधर से दूसरा सुक्र और वरूण है ठीक है हरे रंग का दिखने वाला ग्रह कौन सा है आप लोग कमेंट कर मार्स को आरेन अक्साइड कारण मंगल को लाल ग्रह का संग्याद दी जाती है लेटा हुआ किसे कहते हैं मैंने कुछ दर पहले पूछा था आरोन को कहते है यह साड़े बैसे डिग्रीस का जुकाव है क्लियर एनी डाउट किसी को अब यहां पे सूर्च से सबसे दूर इस्थित ग्रह नेच्चुन माने भरुण ग्रह यह आपकर लेंगे सबसे ठंडा और मैंने पहले बताया माने 270 माने 208 है सबसे ठंडा ग्रह अरोन सबसे छोटा ग्रह बहुत दुजिशा मरकरी के अत्डा तो यह हमारा था आज के ग्रहाओं से जुड़े उन महत्तपुन तत्थे जो एंसियाटी के सेलवश के अधाय पर मैंने बढ़ा दिया आज हम सौरमंडल से जुड़े हुई उन तथ्थों उन के बारे में हमने एक र शेयर किया है अभी लोगों तक नहीं पहुचाया है तो सबसे पहला काम करेगा इसे शेयर करेगा ताकि लोगों तक पहुचे लोगों तक जाए और यह NCRT की स्रीज जोग्रॉफिक है यहाँ पर हमारे हाँ ओनलाइन क्लास नोट्स वीडियो लेक्चर सभी चे जो उपलब अगर आपके मन में कोई शवाल हो कोई प्रशन हो तो बहीं चक आप पोशकते हैं और अगर आपके मन में कोई शवाल नहीं है तो कोई बात नहीं इस वीडियो को लोगों तक पहुचाएगा शेयर करिएगा सभी बढ़ती परिच्छों के लिए NCRT वगोल महत्वण है और या सिरीज आपकी परिच्छा दिश्ट कौन से महत्वण होगी तो जुड़े रहेगा अपना बेश्ट देते रहेगा फिर यदि कोई शमस्या रहती है आप हमसे जरूर पूछेगा और एक छोटा सा प्रस्म है जिसका उत्तर आप कमेंड बाक्स में कमेंड करके जरूर दि दीजेगा तब तक आपसे भी सातियों का बहुत बहुत धन्यवाद टेलीग्राम पर दुरगेश सर्च करके जरूर जुड़े रहेगा ताकि हर वीडियो की नाटिपी कैसान आपको सबसे पहले मिले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दवाया त वीडियो को शेयर करिएगा जय हिंद जय भारत